नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आर के क्लासेस में। bpsc pt 67th के अंतर्गत अभी हम लोग करने वाले हैं बिहार geography को। इससे पहले भी हम लोगों ने बिहार का परिचय काफ़ी विस्तार से पढ़ा था, तो आज हमारा उसका एक पार्ट रह गया है मैदानी भाग। उसके बाद जो है बिहार की मिट्टी के बारे में पढ़ेंगे और किस तरह से प्रश्न पूछ सकता है उसको भी देखेंगे। इसके अलावा इस लेक्चर को करने के बाद आपने इससे पहले जो पढ़ा था बिहार का परिचय, उसे एक बार आप ज़रूर रिवाइज़ कर लें। साथ ही सभी लेक्चर का पीडीएफ जो है टेलीग्राम पर मिल जाएगा, जिसका कि लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। इसके अलावा देखिए ट्विटर का लिंक दिया हुआ है, आप उसको भी ज़रूर ज्वाइन करें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का अपना टॉपिक। हम लोग पढ़ने वाले हैं अभी मैदानी भाग। ये पिछले क्लास का थोड़ा सा रह गया था, मैदानी भाग के बारे में पढ़ेंगे। तो ये मैप आप देख ही रहे हैं, ये उत्तरी बिहार, दक्षिणी बिहार अगर बात करें तो ये देखिए महानंदा, कोसी, गंडक, घग्गर। फिर दक्षिणी बिहार की बात करें चांदन, मगध, सोन रिवर। इस तरह से मैदान का विभाजन किया गया है। और ये वाला जो भाग है आर्कियन युग दक्कन से रिलेटेड हम लोग पीछे पढ़ चुके हैं। ये वाला विंध्य, ठीक है, कैमूर रोहतास आता है। बाकी उम्मीद है कि जो राज्य, जो ज़िले हैं किस प्रकार से कहाँ व्यवस्थित हैं ये आपको याद होगा। अगर आपको ये अभी तक याद नहीं है तो कई सारे जो कंसेप्चुअल क्वेश्चन होते हैं उसमें शायद आप पीछे रह सकते हैं, है ना। तो आपको क्या ध्यान में रखना था कि इधर हम लोगों ने सात डिवीज़न किया था, ठीक है, इधर भी सात डिवीज़न किया था, इधर केवल तीन ही था, है ना, किशनगंज, अररिया, कटिहार। और यहाँ पर हमारा जो सातों जो है ये टच करता है नेपाल बॉर्डर को। एक यहाँ पर है छोटा सा जो कि नेपाल बॉर्डर को <coughs> टच नहीं करता है। इधर वाले ज़िले हम लोगों ने देखे थे, मध्य में जो है उसको देखा था। तो आपने अगर उस वीडियो को नहीं देखा है तो ज़रूर जाइए उसको देख लीजिए। फिलहाल हम लोग यहाँ फोकस करेंगे मैदान पर, जो कि आप फिगर में देख रहे हैं। कहता है कि उत्तरी बिहार के मैदानी भाग को प्रादेशिक तौर पर निम्न वर्गों में बांटा जा सकता है। कौन कौन सा वर्ग है देख लेते हैं। महानंदा का मैदान क्या कहता है देख लीजिए कि यह मैदान जो है महानंदा और कोसी के बीच स्थित है। हो सकता है हमसे सवाल पूछ ले कि महानंदा का मैदान जो है किन दो नदियों के बीच में स्थित है, तो एक नदी तो हम लोग को दिख रहा है महानंदा होगा, अगला में कन्फ्यूजन हो सकता है, इसलिए ध्यान रखें। अगला है कोसी का मैदान, तो यह बिहार का सबसे ज़्यादा बाढ़ प्रभावित क्षेत्र है और कोसी एवं कमला नदी के बीच का क्षेत्र। वहीं बात करें गंडक का मैदान, तो कमला एवं गंडक के बीच स्थित जो मैदान है उसे गंडक का मैदान नाम दिया गया है। आगे है यह पश्चिमी बिहार का मैदान है जहां से यूपी की सीमा शुरू होती है, घग्गर का मैदान।
ये उत्तरी बिहार का मैदान है। बात करें दक्षिणी बिहार का, तो कहता है कि दक्षिणी बिहार के मैदानी भाग को तीन भागों में बांटा जा सकता है। एक तो हो गया सोन नदी का मैदान। तो ये देखिए पूछ सकता है हमसे कि सोन नदी का मैदान किन दो नदियों के बीच मतलब पड़ता है या स्थित है। तो सोन नदी का जो मैदान है करमनाशा और सोन नदी के बीच पड़ता है। बात करें मगध का मैदान, तो मगध का मैदान किन दो नदियों के बीच है? तो मगध का मैदान जो है ये सोन और क्यूल नदी के बीच में है। मगध का मैदान सोन एवं क्यूल के बीच में। वहीं अगर हमसे पूछ ले कि चंदन का मैदान, तो ये है दक्षिण पूर्वी बिहार का मैदान। दक्षिण पूर्वी बिहार का मैदान जो है इसे चंदन का मैदान कहते हैं। ये वाला प्लेन जो देख रहे हैं, ये वाला प्लेन, ये मगध का हो गया, ये सोन रिवर प्लेन हो गया दक्षिणी बिहार में। <coughs> बाकी ये तो पहाड़ी क्षेत्र है, मतलब दक्कन रिलेटेड है, और ये विंध्याचल रिलेटेड है। चलिए अब देखेंगे हम लोग बिहार की मिट्टी के बारे में कुछ पढ़ेंगे। बेसिक बेसिक फैक्ट ही है, पढ़ेंगे, लेकिन रिवीजन तो ज़रूरी है। कहता है कि मिट्टी के निर्माण को प्रभावित करने वाले प्रमुख कारकों की अगर बात करें तो देखिए इनमें क्या-क्या शामिल होता है। जलवायु है, जनक पेरेंट चट्टान, वनस्पति और वहाँ का स्लोप। ये सभी जो हैं ये मिट्टी के निर्माण को प्रभावित करते हैं। आगे देख लेंगे। प्रमुख मिट्टी को पढ़ने से पहले एक बार फिगर को ध्यान से समझ लेते हैं, उसके बाद इसको डील कर लेंगे हम लोग। ये देखिए मैप जो है थोड़ा उल्टा बन गया, मतलब उल्टा क्या मतलब ये वाला इस साइड होता है, क्योंकि पीछे से जल्दी ही छापने के चक्कर में इधर हो गया है, तो खैर कोई बात नहीं। ये देखिए ये जो उत्तरी क्षेत्र है, ठीक है, इसमें पूर्वी चंपारण से लेकर के आप यहाँ तक किशनगंज तक आइए तो ये वाला जो एकदम नेपाल से सटा हुआ भाग है ये तराई क्षेत्र है, ठीक है, तराई क्षेत्र काफ़ी दलदली क्षेत्र, बहुत ही उपजाऊ क्षेत्र, अच्छी वनस्पति मतलब घनी वनस्पति यहाँ पाई जाती है, क्योंकि जल जो है काफ़ी मात्रा में उपलब्ध रहता है और जूट चावल यहाँ की प्रमुख खेती होती है। उसके बाद इससे जो नीचे है, मतलब इसके थोड़ा सा नीचे दक्षिण का जो क्षेत्र है, ये वाला जो भाग पड़ता है, इसमें जो मिट्टी पाई जाती है उसे बलसुंदरी मिट्टी कहती है, ठीक है। और बलसुंदरी के दक्षिण में जो निम्न भूमि का क्षेत्र है वो चौर कहलाता है। उसके दक्षिण में जो है वो टाल कहलाता है, जैसे बढ़िया टाल वगैरह, तो इस क्षेत्र में टाल है। वहीं अगर बात करें दक्षिणी बिहार की, तो ये वाला जो भाग देख रहे हैं इसे बोलते हैं केवाल मिट्टी।
ये तो दक्कन क्षेत्र है और ये पथरीला है लाइमस्टोन जो कि विंध्याचल का भाग है। उसके बाद केवाल के बाद जो क्षेत्र पड़ता है उसमें बलथर मिट्टी आती है। इनकी स्थिति को भी हम लोग अभी पढ़ने वाले हैं। सिर्फ आप ध्यान में रख लें <coughs> कि तराई, बलथर, बलसुंदरी, फिर चौर, टाल, केवाल, बलथर, ये आपको ध्यान में रहेगा तो एरिया आप फाइंड कर सकते हैं। बाकी अभी इसको विस्तार से पढ़ लेते हैं। तराई के बारे में कहता है कि बिहार के उत्तरी भाग में नेपाल की सीमा से लगे क्षेत्र या जिले का क्षेत्र तराई क्षेत्र कहलाता है। इस क्षेत्र में जल का जमाव होता है और हिमालय से आने वाले चूने का निक्षेप मिलता है। ठीक है, अगर हमसे सवाल पूछ ले कि बिहार के किस क्षेत्र में हिमालय से आने वाले चूने का निक्षेप मिलता है तो ध्यान रखना है तराई क्षेत्र में। बाकी हम लोग पहले ही पिछले क्लास में पढ़ चुके हैं कि काफ़ी ज़्यादा जो है यहाँ पर जूट, चावल वगैरह की खेती होती है। तराई के जस्ट नीचे हम लोगों ने देखा था बलसुंदरी मिट्टी। बलसुंदरी मिट्टी क्या है? तराई क्षेत्र के दक्षिण में जलोढ़ निक्षेपित, जलोढ़ निक्षेपित क्षेत्र, और ये कौन सा क्षेत्र? मुजफ्फरपुर, दरभंगा, सहरसा में बलसुंदरी मिट्टी जो है पाया जाता है। इन क्षेत्रों में जो मिट्टियां पाई जाती है उसे बलसुंदरी मिट्टी कहते हैं। तो देखिए, जैसे अगर ऐसी इस तरह से हम लोग अगर एक मोटा मोटी मैप बना लें तो ये वाला जो है तराई क्षेत्र हो गया। उसके बाद इस भाग में बलसुंदरी मिट्टी पाई जाती है। और अगर आपने पिछला क्लास नहीं देखा है तो आपको ज़रूर देखना चाहिए, उसमें जो है सभी ज़िलों का क्रम हम लोगों ने बहुत ही अच्छे से याद किया था। ठीक है, दो मिनट आपका समय लेंगे। जैसे कि मुजफ्फरपुर था हमारा, फिर उसके नीचे वैशाली था, इधर देख लीजिएगा अगर आप दरभंगा था, दरभंगा के नीचे हमारा जो है समस्तीपुर था, फिर यहाँ पर हमारा बेगूसराय था, फिर हमारा सहरसा था, खगड़िया था। तो इस तरह से हम लोगों ने अच्छे से याद किया था। तो ध्यान रखना है बलसुंदरी मिट्टी का क्षेत्र कौन सा है? मुजफ्फरपुर, दरभंगा, सहरसा। बात करें टाल क्षेत्र की, तो गंगा नदी के उत्तरी क्षेत्र में, गंगा नदी के उत्तरी क्षेत्र में बाढ़ के पानी से जमाव जो होता है, निम्न भूमि क्षेत्र का जो एरिया होता है वहाँ पर क्या होता है, पानी जम जाता है और ऐसे क्षेत्रों को टाल क्षेत्र कहते हैं। अगला है केवाल मिट्टी, दक्षिणी बिहार का वह उत्तरी क्षेत्र। देखिए इस तरह से अगर बात करें, ये दक्षिणी बिहार का वह उत्तरी क्षेत्र, इस क्षेत्र की बात हो रही है, दक्षिणी बिहार का वह उत्तरी क्षेत्र जो गंगा नदी से जुड़ा हुआ है, उस क्षेत्र की मिट्टी को केवाल कहते हैं, केवाल। और यह उपजाऊ मिट्टी होती है। तराई, केवाल, टाल, ये सभी जलोढ़ मिट्टी का ही अंश है। बात करें बलथर मिट्टी की, तो कहता है कि केवाल के दक्षिण में रोहतास से लेकर भागलपुर तक बलथर मिट्टी मिलता है। कहाँ से कहाँ तक? रोहतास से लेकर के भागलपुर तक। चूँकि इस मिट्टी के कण बड़े-बड़े होते हैं इसलिए इसे बलथर मिट्टी कहा जाता है। और लाल मिट्टी एवं पीली मिट्टी लगभग ये संयुक्त रूप से मिलती है। दक्षिणी पूर्वी पठारी क्षेत्र पुराने आर्कियन चट्टान का बना हुआ है, जो कि हम लोगों ने पढ़ा है। और यह क्या है? ये रूपांतरित चट्टान है। इस क्षेत्र में लाल मिट्टी पाया जाता है और मिट्टी का रंग जो लाल होता है वो आयरन ऑक्साइड की उपस्थिति के कारण इस मिट्टी का रंग जो है वो लाल होता है। तो बिहार की प्रमुख मिट्टियों को हम लोगों ने देखा। इसके बाद हम लोग जलवायु या और भी किसी विषय टॉपिक को कवर करेंगे। उम्मीद है आपका रिवीजन हुआ होगा। इसके अलावा देखिए कुछ अगर प्रीवियस ईयर प्रश्न आपके पास अगर बुक होगा ही, केबीसी नैनो हो या इम्तियाज़ अहमद सर की बुक हो, उसमें अगर कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन खास करके जो कि प्रीवियस ईयर है वो मिलता है तो आप इसमें ज़रूर ऐड कर दें। चलिए मिलते हैं अगले लेक्चर में। धन्यवाद, कृपया सपोर्ट करते रहें।